नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हूँ अपने शहर और आसपास की हल्चल पर जालंदर दिहाद पुलिस ने गाउं उगी में दो बक्षों में हुई हिंसक जड़क के मामली में तीन लोगों को गिया ग्रिट तार दो पिस्तोल बत्तिस पूर आठ भूलिया एक स्विफ्ट कार की विरा में जालंदर कमिशनर एट पुलिस ने अंतर राज़्वी गिरों का भांडा फोड कर दो रुपियों को किया ग्रिट तार पांच किलो फिम की बरामन अमरिस्तर दिहाद पुलिस ने दो नशात असकरों को किया ग्रिट तार पांच सो ग्राम हेरोईन की बरामन और अब हल चल विस्तार से जालंदर ग्रामीन पुलिस ने उगी गाउं में दो प्रतिद्वंदी समोहों की बीच हुई हिंसक जड़क में शामिल तीन लोगों को ग्रिटा किया है तो वहीं ये घटना जालंदर कपूर्तला सीमा के पास दे रात हुई थी जिसके बाद पुलिस ने पूरी ततपरता से जाच की तो वहीं ग्रिपतार किये गी विक्तियों की पहचान गुटवाल सिंग बलकार सिंग निवासी सिंधवा डोना कपूर्तला और नजीर गुजर निवासी अवादन चलंदर की रुप में हुई है वहीं मामने में पांच अन्यन नामित किये गई है इस जड़त में दो विक्तियों को गुंभीर चोटे आई काला संग्या निवासी कुलविंदर सिंग और फकिंदी गंभीर उपसे खायल हुआ और बाद में उसकी मौत होगी वहीं कूलर कबूर्थला निवासी जो तिंदर कुमार को गोली लगने से चोट आई और उसका इलाज श्रीराम अस्पताल चारंदर में किया जा रहा है तो अहीं वरिष्ट पुलिस अधिक्षक हरकमर पीट सिंग खक ने चारंदर ग्रामीन पुलिस की ततपर कादवाई की सराहना करतिवी कहा कि घटना के कुछ ही घंट में रुप्यों को दिर्टार कर लिया गया उन्होंने काया कि जांच में ये सामने है कि दुन्हों समों की बीच लंबे समय से विवाद चल रहा थो और इससे पहले भी दुन्हों बक्षों के खिला प्रात्मी की दर्ज हो चुकी है वहीं जांच के तोरण पुलिस ने एक स्विफ्ट कार्ड, दो पिस्टॉल, पॉइंट बदिस बोर और आठ बोलियां बरामत की है वहीं उन्होंने काया कि ग्रिफतार और रुपियों को दारत में बेश कुजिया जाएगा जहां आगे की जांच कि लिए उनकी रिमान मांगी जाएगी जाल अन्दर से हल्चल कि लिए केमर में व्रजनी श्यर्मा की रीपोर्ट बीते कल सदर प्लीस स्टेशन दे असे चो नो दला मिली जड़ी उथे फिर नी हैगी है कांग साबू आली उगी एरिये दे वेच उगी प्लीस पोस दे वेच एक लास अड़ा पेंड हैगा जड़ा की बाउंडरी दे उपर हैगा कबूर्खला डिस्टिक देनाल दूसरे पास से काड़ा संग्या प्लीस चौंकी लग दिया जिला कबूर्खला दी उथे किसे व्यक्ति दी डेड़ बोड़ी मिली हैगी और उनों गोड़ी लगी लाश नो उन्हान ने अपने कब्जे चलिया और उधी पिशांट गेड़ी कलविंदर एलियस किंदी देनांके होई उध अबन्दया ने एक कतल किता है ओदे मुड़े दे गोडी मार के उधा कतल किता है जो एक प्लीस स्टेशन सदर दे विच नाइंटी नंबर फिर जेड़ी है मर्डर दे सेक्शन दे विच दरज रिस्टर कीती गई और एक साइमुल्तेनेसली अतला जेड़ी है प्लीस जिलंदर दे हॉस्पिटल तो भी इत्थे एक बंदा जड़ा इंजड है ओदे भी गन शॉट इंजिरीज है तो उना ने भी उदा पता कीता और जो दो ओदे वारस आए ते गड़ी गाल लगे स्टोरी निकली है गी आओए जी पी ये दो ग्रुप से गे आपस दे वेच ल विंदर किंदी सिगा और एक जितिंदर से गा दोझे ये प्ली स्टेशन सादर का पूर्खलादी रहनःवड़ाई जेदा एक दुझे दे गेंस्टे ना थे केस थी हैट केसी सी इननने दर्ज करवाय हुए ना धिरंजिश चल रही इसी एक ग्रुप दी दूसरे ग्रुप दर्म्यानी रात नो उत्वों पिछले पास्यों कड़ा संग्यां तो एक दूजे नो चेज कर लगपे स्विफ्ट कर देवेच एक दूसरे ग्रूप ने कलुविंदर किंदी नो चेज कीता और जो दो क्रॉस करके सदर नकोदर दी बांडरी चे आगए ते उगी प्लीस पोस् करने नो चेज किता और लुद किता संग क्लविंदर किंदी ने आने ओते किता नो किंदर किंदी लोगने बेच मोथ होगी और जिड़ा जितिन्दर सिंह को सीडिरिसली इंडी होगी तो होन रॉस्पिटल एडमिट हैगा असी अधे फादर दे डे स्टेंटमेंट दे त पर दीएस्पी इन्वेस्टिकेशन दे अंडर इंस्पेक्टर सी आइए नो के दे वेच्चे तप्तीश कर ली क्या गया ऐसे चो सदर और डीएस्पी न को दर देनाड उना ने बहुत क्विकली गेडियां साथे को लीड सिगियां उन्हों ड्वेल्प करके तिन बंदे टोटल आठ बंदियां दे गेंस्ट के सिस्टर होया और उना दे विच्चों तिन बंदे जड़े हैं गया यह नजीर गुजडर पुत्र म्रीद वासी पिंद कोटला काडा संगयां गर पाल संग और उफ गोपी पुत्र मंजी ते तिन बंदे रेस्ट कीते गए जिनाने कन्फेस कीता भी आर पार्ट अफ दैट गॉंस्टेसी इनाने उपकल कीता है गा जड़ी कतल दे विच्छिफ्ट का रियूस कीती गई अना बंदे वलों ओवी इनादी निशान दई ते ब्राम्र कर ले गई है गया दो वेपन जड़े है गया ओ बत्ती बोर दे माउजर जड़े ओवी इना दे कोड़ों ब्राम्त कीते है गया दूरिं इंटरोगेशन और प्लीस ने मेरा ख्याल तकरीवन बारात उ ठारां केंटे है विच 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 जड़ा केस है गा हो प्रेस ही नहीं कीता कि तेन जड़े मेर मुर्जम से गे उना नो रेस्ट भी कीता है बाकी जड़े पंज बंदे होर रेंदे है गया उना लिए वक्ष वक्ष टीमा बनाया गया है चाल अंदर कमिश्णरेट पुलिस ने पुलिस कमिश्णर स्वपन शर्मा की उगवाई में अफीम की तसकरी करने वाली एक अंत राचे गिरो पंजब में अफीम की तसकरी में दिप्ट है इस सुचना के अधार पर पुलिस ने सगेंपर मुस्लिमाना रोड के टी पॉइंट की पास तरलोग वेन्यू जरल अंधर में जाल बिचाया पुलिस पार्टी ने वहां दो संदिक दिविक्तियों को देखा और उ यहीं अरोपियों की पहचान बबलू और इमरान अंसारी दोनों निवास्टी चिड़ा बरेली उत्त परदेश के रुप में हुई है वहीं बबलू की बैक से 2.70 ग्राम और इमरान अंसारी की बैक से 2.30 ग्राम अफीम बरामत हुई पुलिस ने अरोपियों की खिलाफ एंडी पीएस एक्ट के तहत मामलव दर्च किया है प्रारंभिक बुचताच में अरोपियों ने कबूल किया कि विबरेली से जालंदर अपने साथी की कहने पर अफीम सप्लाई करने आई थी वहीं पुलिस मामले की चांट में जुटी हज्चर के लिए क्यम्रामेन ग्रचनीश शर्मा की दीबोर्ट जी पंजाब सरकार वनों ने खिलाफ एक वश्येश मुहिंज लाए जा रही है जिस्दे अंदर्गत कमिश्री जिलंदर नो एक बहुत बहुत डिस्फलता प्रापत होई है मांजोग सीपी साथ दे दिशा न प्रवासी में दूर हे गया है अपा अज तक्तीश कादे पर ही है बैकवर्ड एंड पॉर्वर्ड लिंक्स टू जोड़ दे हुए जे कुछ सामने आ हुआ थे आप जी मुलस है पकड़े गए अरोपियों की पिश्चान जतिन सिंग्ग और अजेप पाल सिंग्ग दूनों निवासी अमरिस सर की तोर पर हुई है जिनके पास पांच सो ग्राम हेरोईन और 32 पोर की अवेर्ड पिस्टॉल भी बिरामत हुई है उन्होंने बताए कि दूनों अरोपियों पर मामला दर्च कर इनकी नामी और बेनामी जयदात के खिलाफ कागवई करते हुए दूनों नशात असकरों की लगबग 37 करोड 32 लाक रुपियों की जयदाते भी सील करती की है इस दोरान उन्होंने हिंदी फिल्म एमरजंसी के बारे में बोलती हुई कहा कि पुलिस को जो दिशन देश दिये चाएंगे पुलिस उसके हिसाब से ही अपनी ड्यूटी करेगी किसी को भी कानून को अपने हाथ नहीं देने दिया जाएगा तो वही मुन्हों ने कानून विवस्ता और अमान शांती बनाई रखने के लिए लोगों से स्योकी अपील भी की अमरे सर्थ से हलचर की जी सुनील खोसला की रिपोर्ट पुलेस कमिशनर जालंदर सौपन शर्मा की वगवाई में जालंदर कमिशनर एट पुलिस ने लूट पाट की के घटनाओं को अंजाम देने पर एक गेरों का परदाफाश किया है तो वहीं इस ममले की जानकरी देती हुए पुलिस कमिशनर ने बताया कि जम अवांत से जिन्दारों ने शिकायच दर्च कर वाई थी कि याद व्यक्तियों ने उसे हत्यार दिखा कर उसके पास नकदी और एक मुबाई फोन लूट लिया जिसके बाद आरोपियों की पहचान करने और उन्हें ग्रिफतार करने के लिए कई टीम में बनाएगी में उन्हें ने बताए कि मानवी खुफिया और तक्निकी सबुतों की मदद से थाना डिविजन एक जलांधर की टीम ने सफ़ता पुदवक केस्ता पर दाफाश कर आरोपियों को ग्रिफतार कर दिया है उन्हें बताए कि एरोपियों के पहचान हर कीरत पाल सिंग, हरेश कुमार और रितिक अटवाल के रुप में हुई है में पुलिस ने एक मुबाई फोन साथ हजार रुपियों की नगदी और प्राध में इस्तिमाल की गी हतियार परामत की है उन्होंने बताए कि इस मामले में थाना डिविजन नमबर एक में भी अनैस के तहत मामला दर्च किया गया है उन्होंने बताए कि आरोपियों ने पूच्टाच में स्विकार किया कि उन्होंने एक रहडी मालिक से भी दस हजार रुपे और एक मुबाईल फोन डूट लूट लिया था ममले की आगे की जान्च जागी है और जलती और जानकरियां सांचा की जाएंगी जान्दा से हजचल की दी केमरेमें रजनी शर्मा की रिपोर्ट अनुसार कारवाई करते हुए मुखवसर थाना डिवीजन नंबर वन दी टीम ने तेन दोशिया नों गिरिफतार किता गया हते इना को लोंग एक मुबाईल फोन साथ जार नगदी ते एक दातर भी बरावत किता गया गांधी वनीता आश्रम जालंदर से साथ नबालिक लड़कियों द्वारा फरार उने की घटना सोशल मीडिया पर वाइडल हो ली है इस मामली पर मीडिया को जानकर इदेते हुए चरनदर सेंटरल एसीपी निर्बल सिंग ने बताया कि इन नबालिक लड़कियों ने बातरूम की दिवार तोड़कर भागने की कोशिश की और इस दोरान ब्यूटी पर तेनात महीं को पुलिस सदिकारी को घायल कर दिया तो महीं इस मामली में पुलिस ट्रेशन डिविजन निम्बर दो चरनदर में बी एन एस के तहत ममलब दर्च किया है। पुलिस ने सभी नबालिक लड़कियों को फिर से जिर्टार कर लिया है। इस घटना ने शेहर में सुरक्षा व्यवस्ता पर सवाल खड़े कर दिये है जानंतर से हल्चर के दी क्यामरेमें रजनीश शर्मा की डिपोर। कारवाई दिली में ते सेच्चो डिवीजन 2 जड़े असी मौक्के दे पहुंचे सी गे। जो मौक्के दे पहुंचके जड़ी सडीर दे डूटी दे हाजर सी की लड़की अम्रतकौर। उदे तो सारी गलवात की ती और उदे भी जड़ा है गा इना लड़कियाने सेर्दे गलवाई दे बट्र मार के साट अमारी जो उदे बियान दे होते अम्रतकौर। बियान दे होते हैं काल जड़ा है गा मकादमा नमबर नपर अंडर स्रेक्षण 109, 115, 112, 212, 201, काट जीमन दो, BNS दे ते ताय थाणा डिविजन नमबर दो दो दे काला सीदार जिस्टर की ता स तो फेलहाल जड़ा CCR बच्चिया जड़िया है गिया ने उननों इस मकादमे पे जड़ा है गासी एप्रिहंड कर ले ची अमरी सर ट्रैफिक पुलिस की और से अमरी सर जीटी रोटपन नाकबंदिकर स्कूल से आने वली विद्यार्थियों को रोग कर उनकी चकिंग कीगी इस दोरान जिन विद्यार्थियों के पास सो CC ये अधिक CC की दोपहिय वाहन थी उनके चलान कीगी और पांच छात्रों की मोटरसाइकल और एक्टिवा भी चप कीगी इस सबसर पर ADCP ट्रैफिक हटपाल सिंग्नियों मीडिया से बाच्चत करते हुए कहा कि लगातार स्कूलों में सेमिनर लगावकर चात्रों को समझाया जा रहा था कि वे 100 CC ये इससे अधिक के दोपहिया वाहन ना चलें वे सिर्फ 50 CC वाली बिना केरों की एक्टिवा ही चलाएं लेकिन फिर भी चात्रें नहीं समझे जिसकारन उनके चालान किये गए हैं और अगर जरूरत पड़ी तो इनकी माता पिता पर भी बंती कारवई की चाहेगी अमरे सर्थ से वे हल्चर के लिए सुनी खोसरा की रिपोर्ट ब्रीफ किता जा रहा कि एजड़ा वा तुसी अपने बच्चे आनू जिनना दी उमर सोड़ा तो 17 साल है उनना नू 50 CC गड़ियां विकल बिना गेरां तो ओ चला सकते हो ले दो नहीं ता साइकल लेके दो जा उनना किसे बास दे रहा हैं स्कूला जो तुसी एज़े बड़ विकले ना चलाू न ता जो गरे बच्चे जड़े यह उनना दी जड़ी लाइफ यह उननू सेव किता जावी ना त्यार वी जड़ा बच्चे ने वेचता डेबलों समीनार भी देए ने पेरेंट्स नों सम्झाया ली गया फेर कि जड़ी नहीं करते थे अउन्वाले तो पदेखिए इस तरह चलेगा जी जेड़ा बच्चा कुनोन तोड़ेगा ओधा चलान होएगा तो फ़रेंस भी जर्माना होएगा जहां सजा होएगी अजिए अजिए ने बिकल बांड कर ले जिए आज फ़रेंस नो बला एज आज होंता कसी पांच कर ले जिए पांजी कीटे जिए इननों बहुत हजाएता देती हैं कि इननों प्रीफी कीता गया इननों गहां वास्ते किया पिर अपने स्कूल जाके बाकी सारे नू दसो पिर जड़े वड़े विकल लेकर कोई नाया होना पंजास सीसी आप बिना गेरां दो एजड़ी एक्टवा नहीं जड़ी एक्टवा एक्सो दासी सी है एड़े गेर ने एटमेट गेर ने विदावट गेर नहीं आगी इस सारे जी कोई 17 साल देने कोई 14 साल दे को 15 साल देने इस सारे बच्चे शोटे एड़े जीपी पंजाबनी अदावलती आदिशों के अनुपालन और जांच दक्षता दोरान इस संब्सक्राइब आने वरी चुनोटतीयों को समझने और शुल्जाने के लिए चर्चा की जाँच को समय पर पूरा करने मानने न्याल्यमें गवाही के दिखलियों करने कि मोहनज चाओड़ा एड़े जे पी पंजाब पी दिख्चता में गत दिभस चालंतर भी एक बैठक आयोचित कीगी। अभियोजन और तामिली स्टाफ की कर्मचारियों ने भी भाग लिया। के नजदीक सी डिविजन थाना से ग्रीन बेल्ट में पोधे लगाने की मोहिम शुरू कीगी। इस अफसर पर अस्पताल की चेर्मेन भाई गुरू किबाल सिंग, मैनेशन डिरेक्टर भाई हर बिंदरपाल सिंग, विधायक डॉक्टर इंदबीर सिंग निचर प्लैनिंग बोर्ट की चेर्मेन, जस्टेट सिंग और गुप्री सिंग चाहत की और से पोधे लगाई गी। अमरे सर से हलचत के लिए सुनीर खोस्रा की रीपोर्ट। जो के आनोले समेद वेचापा वातावरन सिंगाल तो किये तो मैं सारे नों बहुत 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 आई देना जी। वाही गुद्धी का खालसा, वाही गुद्धी की। देखो जी जितनों तक हरे आलीदा से बांद होते बाद तो बाद भूटे लाउंदी लोड हैगी। इतने जिमें मापुर्शाने दस्या है, इस साथगुरां दी मेना शुरुवात होई है। अग्रों से अर्दास कर देयां ते संगत मों बेंती कर देयां। भी हर कोई अग्ये आवें पावें एक बुट्टा ते पावें एक माली दीए। अग्ये आप पानी देख पाल कर सकीए। इस अग्ये लोगों भी पील करांगे कि बुट्टा तोरं दी बजाए आपने वल्लों माली लागे जाँ आप पानी देखे दी शुरुवात कर सकीए। बाइग बुट्टा खाल सावाई दी जाए। इस सालेश अग्ये सब्तार योग इंदल भीर सेंजी मेजर जो बीरी पीरी जूस अडरेशन देया है, सेवा बार लें चाहत जी। इस भी कोला चैरिटबल आसवार लिटल भीर जी। इना सारे बल्लों जी शान नूं हाल भीकड़ी इशारा हुआ है, चाटी मेड़ जोंग तो खजानया ले गेड़ा था कि जेड़ी जैना, जी जी जा ना वेला ना इरिया जी जी इन्नी बेल्ट है। पर बात कहां तुरे चलांगे जब जब जबें कारज होए अजे चाटी मेंट चौंग तो खजाने आले गेड़ दा के सेवा देने तो होने डाक्टर साथ ने दस्या किया जी कोई लाओन वाला काम भी चंगाया पर उस तब संभालाना ला काम असली कि दो रही है हो जरूर बेंटी करांगे हो ज़्यादा जरूरी है रंगरेटे गुरू की बेटे अमर शहीद बाबा जीवन सिंग जी के 363 में जरूरी दिवस को समर्पित 25 में चेतना मार्च को लेकर शहीद बाबा जीवन सिंग श्यक्षनिक और भलाई प्रस्ट चंडिकड की यॉर्ड से अम्रिस्तर में प्रेस्वारता कीगी जिसमें शहीद बाबा जीवन सिंग जी को 25 सिल्वर जुग्ली चेतना मार्च बड़ी हुई श्रूर्द भाव के साथ श्रीयकाल तखत सहीब से लेकर श्री पुटना साहीब तक सज़ाई जने के बारे में जानकर प्रिद्दान कीगी इस मौकेबर ट्रस्ट की चेर्मेंट जस्वन सिंग में बता है कि इस चेतना मार्च की तयारिन को लेकर रेकुमेटिंग कीगी है 27 अगस्त को श्रीयकाल तखत सहीब में श्री अखंड पाट सहीब जी अरंभूंगी और 29 अगस्त को सुभे 7 बजे श्रीयकाल तखत सहीब से बैंट बाचों के साथ रेल्वे स्टेशन अमरे साथ 19 मार्च अरंभूगा जो कि रेल्वे स्टेशन पतना साहीब में पहुंचेगा जहां से बैंट बाचो की साथ बोर्वें तकते श्रीहरबंदेर्स इस द्यरु अपराना कीखे साथ मैं शीहित बाबा जीमींसिंगंछ विद्धेकर भड़ कर दो फिक पीछले 25 अलों प्रॉप परवारा कार रहे हैं जि इस साल भी इस्य आरल्ला का रहा है पहला थे में अकाल तक साथ तक सारे पंजाब्याब लाध के लिटिके लेके जनते रहे एठना मार्च एैसी बाबाब ऐसी मत्था तेक के रेलवे स्टेशन प्हुंचे जड़ा है सारी संगत यृन थे स्पईशल इन अधे Dollis व्हाँ चानिकान я तो गदॉत किह लें तरह के बोउत्स जी मखंगा भूलों के लिए भी मातिज्ट हमिए दोगी। रखिंदाते हो रह minder क्ली चैसिन देजैनल को में उन्हाइन दखाई जाएगा। और स्वेरे आठवजे तक्त श्री हरमंदर जी पठना साविके श्री अकांडपाट साथे हरम कीते जानगे। और स्थानों पर कार सिवा संत महाकुर्शों और इलाकाई संगत की विवस्था की गी है। अंधन श्रीगरु ग्रंत साहिब जी को छत्रचाया में पंच प्यारी किया गुवाई में नगर किर्तन निकला जाएका साथी किर्तन दर्बार सजाई जएंगे। जिनमें रागी, धाडी, कवी, प्रचारक, संत महापुरुशों और अन्य विद्वान अपनी हाजरी लगाएंगे। पांचों तक्त साहिब के जथेदार भी समागम में शामिल होंगे वहीं, शुर्मनी गुर्दवारा कवंध कमेटी की प्रचारक भाई निहाल सिंग और कार सिवा बबाजी के ने संगतु के समागम में बढ़ चड़कर भाग लेने का आवाहन किया। प्रचार कमेटी खाज करके परदान साहिब सरडार हर्जेंदर सिंग तामी अकालतक साहिब दे जथेदार साहिब सरडार सिंग साहिब रगवीर सिंग जी सार्यावलों एक खुली अपील है समुशाद संगतनों इस प्यारी सतापदी जो गुरू रामदास पिता जीड़ा गुर्तगर्दी पुर्ब शाड़ी चारसो साला गुरू अमरदा साहिब जीडा जोती जोड़ पुर्व साड़ी चारसो साला एक दो में सताथियां पागानाड गुरू कि प्यारी संगत स्रीकोंवार्ड शहर्डा पामना सटकार साहिट मना रही है इदेल ही प्रिशाशि ना खाश करके प्रबंद बहुत वड़ा है हते सुमु साथ से नो बेंती ये कर देया है सी पी अगे ना लो बहुत जाड़ा जोड़ मेले हम इच जड़ा सदार भी होया ते नौजवाना नो खाश करके अफील है पी यो गुरू अमरदास सहब देदार दे शर्दासरकार सहथ दर्शन कर लिया हम ना उजवान पीडी यडी है वो संसार देले एक अदर्शन दिया है ते गुरू अमरदास सहब जी сознसार देले अदर्शन है ना बहरांस जाड़ा ये गुरू टी सिवा करके साड़े लियी अदर्शन जीड़ावा संसार नु देटा तह कुरू दे कर दे बारां दरवाजी ने वो गुरु डियां बारां बख्शुशाने ते बेंती एह हुई है सुमु साथ संगतुनों पी नाउजवान वीरानों पी ओह लडवाजी ना करन किसे तरह अजे ट्रेक्टरां ते डीजे लाउने जान जेडे किसे तरह अजे फालतू हारन जेडे अब उन्हा तो ग्रेज कीता जाए ते गुरु अमर्दास साथ संगत सारी सेख कौम जेडे जिठे जिठे भी गुरु नान के नाम लेवा रब्दे प्यारे रही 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 है वह सा जोग देडे तांके जेडे ये बहुत वटिया दोस्ताबदिया ने एचड़ी कला नाले से वेच मना सकी ये खाश करके बेंती है पी नौजवान वीर जेडे या उसा जोग देन तांके जेडे ये सताबदिया ये गुरु अमर्दास साथ जीठे करपा नाल चड़ी कला नाल मनाई जा सके गुरु के द्वाना चाओ गुरु डाजा सुनो गुरु के रागी सेंग टा इसई सुन्दरता देख दे हैं एक गुरुडे परचार का गुरु डे प्यारियां करके उन धिए गुरुदारियां करके उन दिये जोड़ो अपने जीमन चटडी कलावेचल लिया हूँ लिका खाल साथ होई फसकूहं गुरु दीवी सहाइ गल्सकूल और दीवी सहाइ सोलर रोड की छात्रों ने बढ़ चड़ कर भाग लिया तो वहीं ये विग्यान मिला रामकिशोर उपधिक्ष नवीन करवल सेकेटरी विभूति करियो पी आरो सुनीत भूशन मोहित शर्मा फाउंडर मुकेश की अध्यक्षता में ह तो वहीं इस विग्यान में विद्यार्थियों ने अलग अलग प्रकार की विग्यान की मॉडल बनाई हुए थी वहीं शीक्षा की दीख्षा एक ऐसी संस्था है जो ज़रूरत मंद और अप्रतिवा शौड़ी विद्यार्थियों की सहाइता करते हुए उन्हें आके करने का मॉका प्रतान करती है देवी सहाय सुडर रोर्ड स्कूल की प्रिंसिपल संजे शर्मा जस्पाल सिंग सेनी हर्किल सिंग्व विवयन सुफ्त नीतू मिश्रा तीपक कवित्वा वमिस करिशमा ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया इस प्रतियोंगी तव में अलग लग स स्कूल के प्रिंसिपल भी शामिल हुए, वहीं स्कूल के प्रिंसिपल संजे शडमा ने चातरों को और भी आगे बढ़ने के प्रेर्ट किया, जानंदर से हलचल के दिए केमरामेन सुदेश भगत की रिप्रोर्ट स्कूल के साइंस प्रिंसिपल स्कूल के सिक्षा की दिख्षा वन्हों का साइंस प्रिंसिपल भी आगे जिसने विच शे स्कूल ने बाट चड़के इस से लिया है, हजे चल रहे है, मिलना इस विले, इसने विच शेड़गा स्कूल, अपना इंडस्ट्री अरिया स्कूल, DSSG स्कूल बल, डियासेटी स्कूल शोडर रोड, डियासेटी इंडस्टी अरिया ने पार्टिस्वेट किता आएगा, बच्चेया ने कही तरह दे प्रजक्ट बनाए ने, इस दा मकसद सिर्फ एक को यह थी बच्चेयां दी साइंस दे विच रूची पैदा की प्रिजास है, तो जड़ाइने अज चंदर्यान बनाया, सच मोडर बनाया, वो कलनू एक चंदर्यान कलनू बनाणे, मैं सिक्षा दी दिख्षा दे बलो, जड़े रे आएने साड़े को उनना दा भी बहुत बहुत तन वादिया, जिनान ए सारा कुछ साड़े को लोग परवाया, इसलिए मैं जालंदर शिक्षा वे भाग की आरसे, जोर्नल नंबर एक से सबंदे जोर्नल खेड़ों के अंतरकत लड़कों वा लड़कियों की बास्केट बॉल खेल प्रतियोगिता का आयोजन संस्क्रित के एमवी स्कूल्टांडरोड की देख्रिव में स्थानी हंसराज स्टेडियम म 22 अगस्त से 24 अगस्त सायोजन किया जा रहा है, जबकि लड़कों की बास्केट बॉल प्रतियोगिता का आयोजन की एमवी कृलज के खेल में तान में किया गिया। विंदरकॉर मोहलाल अमरजीत वच्चान भंडारी विशिश्रूप से वस्तित रहे वहीं प्रतियोगिता की दूसरे दिन लड़कों की बास्केट बॉर्ड प्रतियोगिता की परिनाम इस परकार रहे अंडर चौथे वर्ष आयो वर्ग में दिल्ली पुब्लिक स्कूल ने पहला बिपिश और इविया ने दूसरा वा पुलिस डिये वी ने तीसरा अंडर सत्रे आयो वर्ग में पुलिस डिये वी ने पहला संस्क्रित केमवी ने दूसरा वा डिप्स स्कूल ने तीसरा स्थान प अंडर 17 आयूवर्ग में पोलिस टीवी ने पहला सरकारी सीनियर सकेंडरी स्कूल ने दूसरा वा स्टेट पब्लिक स्कूल ने तीसरा स्थान हासिक गिया। दूसरा देने है अज कल लड़कें धा टूर्नामेंट खतम हो या सिगा जब कि अज लड़कें दी शुरू हात है अंडर 14 न वर 17 बास्केट बाल थे टूर्नामेंट है जयदे वेच लगपग दस स्कूला दे दोसों बचे पाडिस्पेट कर रहे ने और सथी जड़ी कोशिस प्रिंस्पल ने वह एक ग्राउंड प्रॉइड कराई गई और तनवात कर दें असी अनुप जी दा जिन्दाने की स्पोर्ट डेपार्टमेंट वह लो सानू सारियां ओ सुभधावाजडियां की इना बच्चा देली जरूरत ने टेक्निकल दियां जरूरत ने वह सारियां मह मैच मिले वदिया इननों ऑफिशेटिंग मिले और एदे नाल जोन दी एक वदिया टीम त्यार होवे जिदे करके आनवालीयां जिदियां जिला खेटा हैं वोदे जोन नंबर वन वदिया तरीके ना पाड़ी स्पेड करें ते नाल दे नाल मैं तनवात करना चाहांगा मौका दिता और असी इस मौके नूं वदिया तरीके नाल करन दे लिए पुरा-पुरा अप्राला कर रहे हैं असी तनवाद कर दे हैं डिये सो साफ जनाव गुर्पी जी दावी जिना ने इस ग्राउंड दे वे सानूं ओ सारियां सहूलतां दितिया ने जो की इना खडारिय जिते सूलता मिल रही हैं तो दे नाली नाल ओफी शेटिंग दा भी बहुत वदिया इंतिजाम है ते बच्चे खेड रहे ने अनंद कर रहे ने अजी चाहांगा कि बच्चे थे खेड़ना दे नाल दे नाल वदिया तरीके दी परफॉर्मस देन और जोन दे नाल समन पारिस्पेट करें जालंदर में धार्मिक गाय को पवन राच की नई धार्मिक अल्बम मा चंत पुनी दे दर्बार चलिए का विमोचन की आगिव जिसका विमोचन प्रसेद जबी गाय को मास्टर सलीम नी विशेश रूप से वस्तित होकर अपने कर कमलो से किया इस मौके पर बोमन चंद दिनेश टीकियो गौतम जालंदरी कमल जी सिंग सहीत अन्य सदसिकन भी पस्तित रही जालंदर से हचर के लिए केमरमेंट सुधिश भगत की रीपूर्ट बहुत ही खुशूरत वासा अवन रहा है तुसी खोश रहो अबाद रहो ते इस पे इटनूबात तो बद प्यार देओ मान देओ जैमाता है गुगवा पीर वेलफेर सुसाइटी एड़ा होश्यार पूर फाटक जर्णतर की और से हर वर्ष की तरहें इस वर्ष भी गरीब तथा जुरूरत मन परिवारों की लड़कियों का चौधमा समुहिक विवा समरो 28 अगस्त को प्राते 11 बज़े कर पाया जारह है इस समन्द में इस विवा समरो में शहर के गर्माने विक्तियों को विशेश रुच से मंतरित करने के लिए उन्ही निमंतरन पत्र प्रदान की जारह है जिसके चबते सोसाइटी के अध्यक्षर राचिंदर वर्मान देशा, जनरल सेकेटरी मकहन सिंग और उपाध्यक्षर सुनीद मतान की और सिव जिर अधीश हिमाशु अग्रवाल कमांडेट अशुनी कुमार जा, हकीम तिलक राजकपूर असुताल के डॉक्टर नमनीत कप एसेपी ट्राफिक आतिश भाटिया और मनु शर्मा को निमंतरन पत्र प्रतान किया गया, इस मौके पर सभी निस सोसाइटी सदस्यों को ये विश्वास दिलाया कि वेस्त विवास समरों में बढ़ चोड़कर भाग लेकर अपना पूर्न योगतान देंगी, गौर तलब र प्रतान किया गया, इस वांद विच आज एसी ट्राफिक पुर्स ने आज जैसी एसी एसी पी साफ परत्पाल से की ट्राफिक उनन पास आया, उनननों सद्दापतर असी दिता है और अवीद कर देंगे ये भी इस प्रोग्राम दे विच बचियानों सी इरवाज दें जरू बोलो री, बोलो, ने तुझे बोलो. तिलक राज कपूर वयाजी दे धफ्तर पहुंचे हैं और उनन सद्धापतर अची आज दे रहे हैं और अग्गे भी एस अनुसे जो कारदे रहें देहां इना दासी सोसाइटी वह लो बहुत-बहुत शुकर दियार और तानबद कर दी शादो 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 कि मैंने इनिविटेशन देन आए ने मैंने अधा बहुत थैंक्फूल है ते हर वार हमेशा में नहीं केंदे कि आना ज़रूर है और इस वार बावेनु भी कहता है कि मैं पहुंचांगा जूरूर और जू मेरी सेवा लाण का पाऊ भी ना पूल प्रसीदे चकित्सिक और अमर जीद गोल का आक्समें कि निधन मुखिया उनका अंतियां संतकार चालंदर स्तित अनाम दा सुरा शंप्शान घाट में किया गया इस दोरां सब्सक्री डॉक्टर अमर्जीद को मुखागनी उनकी बीटी डॉक्टर संधीद गोल ने दी इस मोके पर द्यानिक सभीरों के शीतल्वीज पूर वीधायक मनला राजुनतर बेरी अमर्जीद सिंघ अमरी राजानोंगरवाल रशपाल संधवाल दक्टर जैस चाथरी डॉक्टर अमरित डॉक्टर आर्बतरा ।ौक्टर जेपीयस डॉक्टर वीके चीमा शामिल की डॉक्टर आस रहू, डॉक्टर आन आप आनतमी हल्चर की कदि विधियूंग पर एक नजर फिर से जालंदर दिहाद पुलिस ने गाउं उगी में दो पक्षों में हुई हिंसक जड़क के मामली में तीन लोगों को गिया ग्रिट तार दो पिस्तोल बतिस पूर आठ भूलियां एक सुर्फ कार की विरा में जालंदर कमिश्नर एड पुलिस ने अंतर राज़्वी गिरों का भांडा फूर कर दो रुपियों को किया ग्रिट तार पांच किलो फिम की बिरा में अमरिस्तर दिहाद पुलिस ने दो नशा तसकरों को किया ग्रिट तार पांच सो ग्राम हेरोईन की बिरा में इसके साथ ही अब तक एकतिवी धियास मफ्त होती हैं और तासा जनकर के लिए दिखते रहे हैं हल चुछ